मैं हूं अल्फिया और आप देख रहे हो Tatkal news live. Ajay Devgan, R Madhavan और ज्योतिका की फिल्म shaitan रिलीज होने जा रही है। हाल ही में फिल्म का ट्रेलर आया है। ट्रेलर लॉन्च के मौके पर फिल्म की टीम ने मीडिया से बात की। shaitan में अजय देवगन और ज्योतिका पति पत्नी बने हैं। एक दिन उनके घर पर एक अनजान शख्स आर माधवन आता है और उनकी बेटी को अपने वश में कर लेता है। बेसिकली एक हॉरर फिल्म है। अजय ने ट्रेलर लॉन्च पर बताया कि उन्हें भी असाधारण या पैरानॉर्मल किस्म के अनुभव हुए हैं। अजय ने कहा, मैं लंबे समय से हॉरर जॉनर करना चाहता था। मैंने पहले भूत में भी काम किया था। मुझे ये जॉनर पसंद है क्योंकि हर क्लेवर में काले जादू के निशान मिलते हैं। ये फिल्म सिर्फ मेरे बारे में नहीं, किसी के भी परिवार को अगर ऐसी चीज़ का सामना करना पड़े तो उनके एक जिम्मेदारी होंगी। मैं उनमें से ही एक हूँ। अजय ने बताया कि उन्होंने अपने करियर में लंबे समय तक असाधारण घटनाएं महसूस की। उन्होंने इस बारे में आगे कहा, मैंने खुद बहुत सुपरनैचुरल केसेस महसूस किए हैं। पहले हम बाहर शूटिंग करने जाया करते थे और हमने पैरानॉर्मल एक्टिविटी का सामना किया है। अपने करियर के शुरुआती 10-12 सालों में हमने बहुत सारी पैरानॉर्मल एक्टिविटी का सामना किया है। अजय से पूछा गया कि आज के समय के हिसाब से काले जादू वाले कॉन्सेप्ट बिकेंगे, क्या लोग ऐसी फिल्में देखना चाहेंगे? इस पर अजय देवगन का कहना था, मुझे ऐसे कई अनुभव हुए हैं। मुझे नहीं पता कि उनमें से कितने सही थे और कितने बस मेरे दिमाग की कल्पना थे, पर मुझे ऐसे कम ही लोग मिले हैं जो इन चीज़ों पर भरोसा नहीं रखते। जब भी हम घर से निकलते हैं या बीमार पड़ते हैं तब सबसे पहले दिमाग में यही आता है कि ये बुरी नज़र की वजह से हुआ है। ये विश्वास सभी में बना हुआ है। shaitan की बात करें तो ये गुजराती फिल्म वश का हिंदी रीमेक है। अजय देवगन, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म shaitan 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है।